गुमला में रिंड से अनुदान दाशी कारिकरम का आयुजन ललित उराव नगर भवन गुमला में आयुजित किया गया जिसमें 156 लाबोगों के बीच अनुदान दाशी का वितर्ण किया गया आपको बता दें कि जिला प्रशाशन के द्वारा रोजगार की दिशा में सशक्त और मजबूत विवस्ता की रूप रेखा को तयार किया जा रहा है जहां युवाओं को रोजगार के छितर में हर संबव अफसर मिलेगा वहीं सिक्षित युवा सरोजगार करना चाहेंगे उन्हें आर्थिक सयोग उपलब्द भी कराया जाएगा सरकार यहां के युवाओं को पूरा मौका दे रही है ताकि उनकी प्रतिबा और कौशल का जिला तथा राज्य के विकास में बहतर रूप पे इस्तमाल हो सके जिला इस्तरी ये मुख्य मंतरी रोजगार सरजन योजना के अंतरगत रिन से अनुदान वितरन कारिकरम को सम्मूदित करते हुए ये बाते कही गई वहीं कारिकरम में उपस्थित उपायुक्त शुशान्त गोरब उपविकास आयुक्त थैमन सती आई डी टी ए इंदु गुपता जिला कल्यान पदादिकारी खुशेंदर सौनकेसरी जिला परवहन पदादिकारी ने साम्मूदित की रूप से दीप जला कर इस कारिकरम की शुरुआत की वही मौके पर लाबार्तियों के बीच मुख्यमंत्री रोजगार सरजन योजना की अंतरगत अनुदान आधारे तरिन का स्वीकर की पत्र, ट्रेक्टर तथा स्कॉर्पियों की चावी भी दी गई ग्याथों के राज में स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने मुख्यमंत्री रोजगार सरजन योजना की शुरुआती है अब जैसे कहा जाए तो अलग-अलग तरह की गाड़ियों का जो है वित्रन हुआ है जाए वो स्कॉर्पियों हो जिसे अपना बिजनेस करते हैं जाए वो ठ्रक्टर और जिसे अग्रिकल्चर के बिजनेस में अच्छा करते हैं तो इसके रेजिस्ट्रेशन के लिए उसके मदद के लिए ट्रांसपोर्ट आफिसे जो मदद चाहिए वो उनको मिलेगा बैंक से कोई अन्य सहायता चाहिए वो मिलेगा या कोई अन्य विकास से संबंदित अगर उनकों के सपोर्ट चाहे तो डिडिसी के इस तर से वो मिल सकता है तो कॉडिनेटर तरीके से जब यह सपोर्ट मिलता है तो बिजनेस बहुत जल्दी सक्सेस्फूल होता है अब इसके साथ ही जहां एक तरफ सरकार इनकी आसाओं को पूरा करती है सरकार उनसे आसा करती है कि अपने तर से जल्दी हो सकी यह लोन दे चुकता करते रहें ताकि योजना का इस प्रोजेक्ट का जो है वो शान इसी गरिमा बर्खरा रहे कहीं भी यह मैसिज नहीं जाए कि इस योजना से किसी तरह की आपती है परिशानी है या यह फ्लॉफ हो सकती है जो इसका इंटेंसन है जो लाव एक सेट अगर वेक्टियों को दे रहे हैं तो उनसे यह आसा किया थी कि आप इसे इतना सफल बनाए इतना अच्छा कवरेज करें कि इसके तहत और दस लोग इस पना कि अपना समय तो पूरा करना होता है को बाराग निवासी सपृकार का जाना सब्सक्रांछा निवासी का कोई कमुख इस方 करिता है फृक दि के ऐस पकर दैने चाहिकरा कि रहे है इस तरह से तो हम लोग आविधन कॉमनतित करने की एक वड़ी प्रक्रिया है वो किसी माध्यम से सकता है उसके लिए स्पेसिफिक कुछ नहीं है जो व्यक्ति एक छोख है इसका हम प्रचार प्रसार अपर इस तर पर कराया जा रहा है विवा के द्वारा भी हम दो कर रहे हैं और चाहरा है कि दूर जराज के जारी के लाभू को तीन लाख रूपय का ल खल हमने इसको शाम को भुक्तान भी कर दिया आज एक समार हूर को इसका हमने वित्रन भी कर दिया और आप देख रहे हैं कि ट्रेक्टर का मिला है गाडियों का मिला है लवागे इस लोग गुमला जीलक लिए और स्टेट के लिए बनाएंगे इस योजिना की माद्यम से विवाओं को 25 लाक रुपे तक कारण दिया जा रहा है इसमें 40% अनुदान की राशी भी शामिल है वहीं 193 लावकों के गुरुद सैदान्तिक स्विकर्टी प्राप्त कुल 156 लावकों में जिनमें अनुसूचित जन जाती के 100 अनुसूचित जा 282,665,863 के विरुद पर्थम किस्ट के रूप में 7,492,003 की राशी का भुकतान लावकों के बैंक खाते में करने की बात कही गई है